न्यूस पोर्नेशन की एक पोकार घर पर रहिए सपरवार स्टे होम, स्टे स्टे कोरोना वाइरस महा संकट के बीच जब अमेरिका को दबाई की मदद की दरकार थी तब भारत ने आगे बढ़कर उसके मदद की थी इसी के कुछ दिन बाद वाइट हाउस ने सोसल मीडिया पर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी समेद भारत के छे ट्यूटर हैंडल को फॉलो करना शूरू किया था लेकिन अब कुछ दिन के बाद वाइट हाउस ने एक बार फिड से इन सभी हैंडल को फॉलो कर दिया है भारत ने जब कोरोना वाइरस से लडाई के लिए हाइड्रोक्सी क्लोरोविक्वीन दबाई देने का फैसला लिया उसके बाद 10 अपरेल को वाइट हाउस के ट्यूटर हैंडल ने कई भारतिये ट्यूटर हैंडल को फॉलो किया इसमें प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी, प्रधान मंत्री कारियाले, राष्टरपती भवन अमेरिका में भारतिये दूताबास और भारत में अमेरिकी दूताबास को फॉलो किया गया इसके अलाबा भारत में अमेरिका के साथ राजदूत केन जस्टर को भी फॉलो किया गया था इन सभी के साथ वाइट हाउस के द्वारा फॉलो किये जाने वाले लोगों की श्रंग क्या उनिस हो गई थी जिसमें सभी भी देशी हैंडल भारत से तालूक रखते थी अब कुछ दिन के बाद वाइट हाउस ने बापस इन सभी ट्यूटर हैंडल को अनफॉलो कर दिया है और फिर से सिर्फ अमेरिकी परशासन डोनाल टरंप से जुड़े ट्यूटर हैंडल को फॉलो करना शुरू कर दिया है वाइट हाउस अब सिर्फ 13 ट्यूटर हैंडल को फॉलो कर रहा है सोसल मीडिया पर इसको लेकर कई तरह की चर्चाएं और एटकलें शुरू हो गई है गौर तलब है कि भारत ने बड़ी संख्या में हाइड्रोक्सी क्लोरोवक्विन दबाई को अमेरिका को सोपा है ना सिर्फ अमेरिका बलकि दुनिया के कई बड़े देशों को ये दबाई भारत की ओर से दी गई है हलाकि बीते दिनों अमेरिका से एक रिपोर्ट सामने आई थी जितने उम्मीद थी हाइड्रोक्सी क्लोरोवक्विन कोरोना के खिला प्लडाई में उतना असर नहीं दिखा पाई बता दें कि बीते दीन है अमेरिका के एक विभाग ने भारत में धार्मिक मामलों को लेकर चिंता व्यक्त की थी जिसमें अल्पसंख्यकों को धार्मिक आजादिना मिलने की बात कही गई थी नियुच्फोर नेशन की रिपोर्ट झाल